अस्सलाम वालेकुम टू ऑल स्टूडेंट्स। आज का हमारा topic resolve into factor 5.4 exercise. Question हमारे पास दिया हुआ है एक्स सिक्स प्लस का सिक्सटी फोर टी का क्यूब। ठीक है, ये मेरे पास सवाल दिया हुआ है, मुझे इसके फैक्टर्स बनाने हैं। पावर थ्री दी हुई है, मैं क्या करूँगा इसमें, मैंने कहा था आपको ब्रेक करना होता है, मैं किस तरह से ब्रेक कर सकता हूँ इसको। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा सोल्यूशन, सोल्यूशन लिखने के बाद मैंने यहाँ पे बना दिया ब्रैकेट, ब्रैकेट के बाहर लिख दिया क्यूब, प्लस का साइन लिखा, फिर ब्रैकेट बनाया, फिर लिख दिया क्यूब। मुझे पता है ये क्यूबिंग होगी, इस पर फॉर्मूला अप्लाई होगा। अच्छा, अब मुझे x की पावर दी हुई थ्री सिक्स दी हुई है, मैंने कहा थ्री बाहर आ चुका है, तो x की पावर अंदर मैं क्या लिखूँगा कि सिक्स बन जाए, टू लिखूँगा, क्योंकि पावर से पावर आपस में क्या होती है, मल्टीप्लाई होती है। सही है, एक्स सिक्स दिया हुआ था मेरे पास, थ्री मैंने एक बाहर ले लिया और एक टू अंदर ले लिया, थ्री टू से क्या हो जाएगा, पावर से पावर सिक्स हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से ब्रेक करना है कि थ्री तो बाहर रहेगा, अंदर ऐसे वैल्यू आ जाए कि मल्टीप्लाई करने में सिक्स ही आना चाहिए। अब यहाँ सिक्सटी फोर दिया हुआ है, मैंने आपको बताया था नंबर जब भी आएगा तो आपको को थ्री टाइम्स को ब्रेक करना होगा सिक्सटी फोर को। अब अगर मैं टू को three time three time multiply करता हूँ तो एट आता है, मतलब सिक्सटी फोर नहीं आ रहा। थ्री को थ्री टाइम अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो ट्वेंटी सेवन आ रहा है, सिक्सटी फोर नहीं आ रहा। लेकिन फोर को थ्री टाइम अगर मल्टीप्लाई करता हूँ तो सिक्सटी फोर आ रहा है। सही है, सिक्सटी फोर आ रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या ले लूँगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ से एक फोर ले लूँगा। सही है, क्योंकि क्यूब फोर का क्यूब क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा। अब वाई थ्री था, सिर्फ मैं टी लूँगा, वाई टी था तो मैं सिर्फ टी लूँगा। ठीक है, क्योंकि टी का क्यूब जो होता है, टी यहाँ पे लिख दिया, थ्री यहाँ बाहर आ चुका है। अब अगर मैं आपसे पूछूंगा ए की वैल्यू क्या है, यहाँ पे आप बोलेंगे ए स्क्वायर, बी की वैल्यू पूछूंगा आप बोलेंगे फोर टी। ठीक है, ए प्लस बी का फॉर्मूला लगेगा, ए क्यूब प्लस का बी क्यूब का फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा। As A cube plus B cube का फॉर्मूला किस तरह से लगाएंगे, मैंने यहाँ पे लिखा ए क्यूब प्लस का बी क्यूब बराबर होता है हमारे पास A plus B bracket close A square minus का ए बी प्लस का बी स्क्वायर। ये मेरे पास फॉर्मूला था, फॉर्मूला अप्लाई कर दिया मैंने यहाँ पे, इज इक्वल टू लिखा मैंने यहाँ पे। अब ए की वैल्यू क्या है, एक्स स्क्वायर, मैंने यहाँ पे लिख दिया ब्रैकेट बना के एक्स स्क्वायर, प्लस का साइन था प्लस लिखा, बी की वैल्यू क्या है फोर टी, ब्रैकेट मैंने क्लोज किया। अब मैंने फिर यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट बनाया, उसके बाद फिर ब्रैकेट बनाया मैंने यहाँ पे ए का स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर लिखा मैंने यहाँ पे, ए की वैल्यू एक्स स्क्वायर थी, उससे अगेन स्क्वायर किया फॉर्मूले में, माइनस का साइन था, ए की वैल्यू क्या है यहाँ पास एक्स स्क्वायर, बी की वैल्यू क्या है यहाँ पर फोर टी, ब्रैकेट क्लोज किया, प्लस का साइन लगाया, बी का स्क्वायर मतलब फोर टी का मुझे यहाँ पे क्या कर दिया मैंने स्क्वायर कर दिया, स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब यहाँ पे सिंपल मैंने लिखा एक्स स्क्वायर प्लस का फोर टी, ये मैंने ब्रैकेट क्लोज किया, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा पावर से पावर क्या होती है आपस में मल्टीप्लाई होती है, तो एक्स यहाँ पे हो जाएगा फोर, माइनस का साइन था माइनस लिखा, फोर वन ज़ा यहाँ वन है, फोर वन ज़ा फोर हो गया, एक्स स्क्वायर और टी मैंने सिंपल यहाँ पे एक साथ लिख दिया, प्लस का साइन था फोर का स्क्वायर मतलब फोर को फोर से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, फोर फोर से क्या हो जाएगा सिक्सटीन टी, और टी पे भी स्क्वायर आएगा स्क्वायर, ये हो गया ब्रैकेट क्लोज और ये हो गया हमारे पास आंसर। Thank you.